So welcome back to the another video. In this video we're going to discuss about electric field intensity due to a point charge. So hello everyone, this is Gaurav. I hope you all are doing well. So हम निकालने वाले electric field intensity due to a point charge means एक पॉइंट चार्ज की वजह से हमारी आसपास जो कितनी Electric Field Intensity होती है उसकी वैल्यू कितनी होती है। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि Electric Field Intensity जो होती है इसका मतलब क्या होता है। इसका सिंपल सा हमारा मतलब होता है, जैसे आपने एक वर्ड सुना है इलेक्ट्रिक फील्ड। इलेक्ट्रिक फील्ड का मतलब होता है कोई अगर चार्ज है, चार्ज अपने आसपास एक ऐसा स्पेस बना लेता है जहां पर वो अपना जो अट्रैक्शन और जो रिपल्शन है वो मतलब उसको शो करता है, तो वही उस, उस स्पेस को हम बोलते हैं अपना इलेक्ट्रिक फील्ड। और इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाता है हमारा Electric Field Intensity. Electric Field Intensity का आ जाता है जो उसका वो स्पेस है उस स्पेस के अंदर वो कितनी फोर्स से उसको अट्रैक्ट या रेपेल करता है वो जाती है हमारी सिंपली जो आ जाता है Electric Field Intensity. तो हमारा कुछ इस तरीके का सिस्टम आता है। सिस्टम में हमारे पास क्या है, एक हमारे पास सोर्स चार्ज है और एक हमारे पास टेस्ट चार्ज है। इन दोनों की हेल्प से हम निकालने वाले हैं अपना Electric Field Intensity. तो यहाँ पर हमारा ओ पॉइंट पर रखा हुआ है हमारा सोर्स चार्ज, मीन्स जिसकी हम इंटेंसिटी निकालना चाहते हैं। तो यहाँ पर हमारा पॉजिटिव क्यू रखा हुआ है। अब जिसकी वैल्यू पॉजिटिव होती है उसकी जो Electric Field Intensity की जो डायरेक्शन होती है वो अपोजिट होती है, मीन्स उसके सामने, मीन्स उसके साइड से अपोजिट जाती है। तो हमारी फोर्स की डायरेक्शन होगी उसके अपोजिट, मीन्स जिस तरह से ये उसके उससे दूर जाएगी। अब यहाँ पर एक हमने लिया हुआ है पी पॉइंट, मीन्स जो यहाँ पर डैश डैश वाली लाइन है यहाँ तक जो उसके इलेक्ट्रिक फील्ड है उसके अंदर हमने एक पी पॉइंट लिया है, पी पॉइंट पर रखा हुआ है हमने एक टेस्ट चार्ज, जहां पर हम निकालना चाहते हैं कि यहाँ पर जो Electric Field Intensity है उसकी वैल्यू कितनी आती है, मीन्स पी पॉइंट पर। और जो हमारा ओ से लेकर जहाँ तक वो इलेक्ट्रिक फील्ड जाती है, मतलब आर पी पॉइंट तक, वहाँ तक हमारी जो डिस्टेंस है वो है हमारा आर। ये सब हमारा एक सिस्टम में आ जाता है। अब हम देखते हैं कि मतलब जो हमने स्टोरी बताई है, मीन्स जो हमने सिस्टम बताया, एक तरीके से हम इसको अपना लैंग्वेज में लिख लेते हैं, क्योंकि अगर हम एग्जामिनेशन में डेरिवेशन करेंगे तो हमें सिर्फ ये डायग्राम बनाकर ही छोड़ना है, हमें ये पूरी स्टोरी मतलब जो पूरा हम जो क्या क्या कर रहे हैं ये भी बताना होता है, तभी हमारे एग्जामिनेशन में जो डेरिवेशन है उसके मार्क्स मिलते हैं। तो सबसे पहले आ जाता है let Q is the source charge place at the point P, means हमारे पास एक क्यू, क्यू जो है वो सोर्स चार्ज है जो कि पी पॉइंट पर रखा हुआ है। Here P is the observation point where we want to determine electric field intensity due to a source charge. Means जो P point है वो एक हमारा ऑब्जर्वेशन पॉइंट है जहां पर हम, हमने एक टेस्ट चार्ज रखा हुआ है और वहां पर हम निकालना चाहते हैं अपनी electric field intensity due to a source charge. For this purpose we just plate, place a test charge at this position. इस चीज को निकालने के लिए मींस Electric Field Intensity कितनी आएगी उस जगह पर हमने क्या रखा हुआ है, एक टेस्ट चार्ज रखा हुआ है सिंपली। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट आता है हमारा Electric Field Intensity. तो Electric Field Intensity की जो स्टेटमेंट होती है, मीन्स एक डेफिनेशन होती है, वो होती है हमारी electrostatic force per unit test charge without disturbing a source charge. Means जो हमारा सोर्स चार्ज है, मीन्स वहां पर हमने जो उसकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वहां पर एक टेस्ट चार्ज रखा हुआ है, तो उस पर कितनी फोर्स लग रही है पर यूनिट टेस्ट चार्ज के without disturbing a source charge. Means source charge वहीं पर रखा रखा हुआ है, सोर्स चार्ज की वजह से जो टेस्ट चार्जेस पर कितनी फोर्स जा रही है, तो वो आ जाती है हमारी E is equal to F upon Q naught. ये आ जाती है हमारी Electric Field Intensity की वैल्यू। अब हमें पता है फोर्स की वैल्यू होती है हमारी Q one Q one Q naught upon four pi epsilon naught R R का स्क्वायर। ये सिंपली हमारी वैल्यू आ जाती है और नीचे हमारा क्यू नोट तो वही है ही, तो क्यू नोट से हमारा यहाँ पर क्यू नोट कट जाता है और हमारी जो फाइनली वैल्यू वैल्यू आ जाती है Electric Field Intensity due to a point charge, वो आ जाती है हमारी E is equal to Q one upon four pi epsilon naught R square into R unit vector. Means E हमारा Electric Field Intensity हो गया, क्यू वन हो गया हमारा जो सोर्स चार्ज है उसकी वैल्यू, और फोर पाई एप्सिलॉन नॉट ये हमारा एक कांस्टेंट है जिसकी जो वैल्यू होती है वो होती है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, और आर मतलब हमारा जो सोर्स चार्ज है और जहां पर हम निकालना चाहते हैं उन दोनों के बीच का डिस्टेंस, और आर यूनिट वेक्टर तो हमारा एक डायरेक्शन मतलब डायरेक्शन दिखाने के लिए हमारी सिंपल वैल्यू ये है। तो ये आ जाती है हमारी Electric Field Intensity due to a point charge की सिंपल सी वैल्यू। इस ये जो हमारा डेरिवेशन होता है ये डेरिवेशन भी इंपॉर्टेंट होता है, और ये जो हमारा जो फॉर्मूला है इससे रिलेटेड जितने भी हमारे न्यूमेरिकल्स आते हैं वो सभी हमारे एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो बुक्स में और जो हमारे साइट्स की बुक्स है, जो रेफरेंस बुक है, उनमें जितने भी इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन मिले वो आपको जरूर करना है। और ये जो डेरिवेशन है सिंपल से दो लाइन का डेरिवेशन, ये भी आपको जरूर प्रैक्टिस करना है। सो वीडियो हेल्पफुल लगे तो उसको लाइक जरूर करना, जाते वक्त चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।